दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो नसों में होने वाली ब्लॉकेज के कारणों के बारे में नहीं जानते हैं और अगर इसका वजह नहीं जानेंगे तो उसका इलाज कैसे करेंगे। तो आज के इस खास वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर इन नसों में ब्लॉकेज किन कारणों से होती है और किन लोगों को यह ब्लॉकेज ज़्यादा होती है, इसका इलाज घर पर कैसे किया जा सकता है और क्या परहेज है। तो वीडियो से बने रहिए दोस्तों, और वीडियो की जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए। जब आप वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, तो हमारा मोटिवेशन अप होता है। और अब तक आपने दोस्तों Rudra Home Remedies को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो डालूं आपको मिल जाए। दोस्तों, जब पैरों के नसों में ब्लॉकेज हो जाती है तो टांगों के ऊपर नीले रंग की उभरी हुई नसें दिखाई देती है। इसे spider veins भी कहते हैं। ये मकड़ी की आकार की होती है, नीली नीली, जिसे Varicose veins भी कहा जाता है। वैसे तो Varicose veins में कोई बड़ी दिक्कत नहीं आती है, लेकिन जिनके पैरों में Varicose veins की प्रॉब्लम रहती है उनके पैरों में सुन्नपन और जकड़न रहती है। चलने फिरने पर पैरों में दर्द होता है, ज्यादा देर तक खड़े होने में तकलीफ होती है, मांसपेशियों यानी मसल्स में ऐंठन सी रहती है। तो सबसे पहले जानते हैं इसके पीछे का कारण क्या है, फिर जानेंगे इसके इलाज के बारे में। दोस्तों, हार्ट हमारी सभी नसों में खून पहुंचाने का काम करता है। हार्ट खून को पंप करता है और अंगों में जो वॉल्व होते हैं वो वॉल्व उसी खून को हार्ट तक पहुंचाता है। मगर किसी कारण से जब वो वॉल्व कमजोर हो जाते हैं तो नसों में खून तो चला जाता है लेकिन वापस नहीं आ पाता और नसों में धीरे-धीरे इकट्ठा होने लग जाता है, जिस वजह से Varicose veins की प्रॉब्लम हो जाती है। नसें जो हैं, नसें फूली हुई सी दिखाई देती है और दिखने में बहुत खराब लगती है। बाद में इसमें दर्द और सूजन की प्रॉब्लम पैदा होने लगती है। तो होने वाले कारणों के बारे में बात करें तो गलत खान-पान की वजह से और एक्सरसाइज, योगा बिल्कुल न करने के कारण, या फिर जो लोग पैदल चलने से भी, वॉकिंग करने से भी बचते हैं, उनको इन नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। इसके अलावा जो लोग ज़्यादा टाइम तक एक ही जगह पर बैठे रहते हैं, ऑफिस में लगातार 8 से 10 घंटा कंटिन्यू बैठकर काम करते हैं, उनके भी टांगों में, पिंडलियों में ब्लॉकेज आ जाती है, नीली नीली नसें दिखाई देने लगती है। इसके अलावा जो लोग ज़्यादा टाइम तक खड़े रहते हैं, मजदूरों को देख लीजिए, कारखानों में लगातार खड़े होकर काम करने पड़ते हैं। हमारे फोर्स में हमारे जवान भी लगातार खड़े होकर अपनी ड्यूटी निभाते हैं, तो उनको भी ये प्रॉब्लम होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाता, लगातार खड़े रहने के कारण टांगों पर भार पड़ता है। दोस्तों, मोटापा भी बहुत बड़ा वजह होता है। मोटे लोगों में भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है और मेल्स की तुलना में फीमेल्स को ये प्रॉब्लम ज़्यादा होते देखा जाता है। मोटापा ज़्यादा होने की वजह से नसों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाता और नसों में दबाव पड़ता है, जिस वजह से Varicose veins की प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा जो लोग अपने डेली रूटीन में नमक का ज़्यादा प्रयोग करते हैं उनको भी varicose veins की प्रॉब्लम होती है। ज़्यादा नमक खाने से ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए नसों को फैलना पड़ता है, जिस वजह से ये नसों में ब्लॉकेज की समस्या होने लगती है और नसें कमजोर होती जाती है। इसके अलावा खाने में पोषक तत्वों की कमी यानी न्यूट्रिशन की कमी की वजह से भी, विटामिन की कमी की वजह से भी नसें कमजोर हो जाती है। तो चलिए जानते हैं varicose veins को दूर करने के लिए हमें क्या-क्या करना होगा, क्या परहेज है और इसका क्या इलाज है। तो जिनको varicose veins की प्रॉब्लम है वो पैदल ज़्यादा चले, वॉकिंग ज़्यादा करें, ज़्यादा टाइम तक एक ही जगह पर ना बैठें या लंबे समय तक खड़े ना हों, हमेशा एक्टिव रहने की कोशिश करें। उनके लिए साइकिलिंग करना बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके अलावा फाइबर वाली चीज़ों को ज़्यादा इस्तेमाल करें। जी हाँ, फाइबर वाली चीज़ें ज़्यादा खाएं, फल फ्रूट्स, हरी सब्जियां ज़्यादा खाएं, सही टाइम पे सोएं और सही टाइम पे उठें। अपने शरीर पर पानी की कमी ना होने दें। दिन भर में पर्याप्त पानी पिएं। लगभग कम से कम 3 लीटर तो पानी आप जरूर पिया करें ताकि आपके बॉडी से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएं और शरीर में ब्लड फ्लो नॉर्मल रहे। तो अगर varicose veins की प्रॉब्लम है, नसें उभरी हुई दिखाई देती है, नसों में दर्द होता है, तो आपको उस जगह पर ऑयल मसाज करनी है। तो ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून के तेल से मालिश करने से ब्लड सर्कुलेशन काफी बेहतर तरीके से होता है। इसके अलावा इससे दर्द और स्वेलिंग में भी आराम मिलता है। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो ऑलिव ऑयल और विटामिन ई ऑयल दोनों को बराबर मात्रा में लीजिए, इक्वल क्वांटिटी में लीजिए और उसे गर्म कर लीजिए। तो उसी तेल से कम से कम 10 मिनट तक पैरों की मालिश करें। आप पूरे पैरों की मालिश कीजिए, हल्के हाथों से मालिश कीजिएगा और इस तरह कम से कम 1 से 1.5 महीने तक रोजाना कीजिए। दोस्तों, ये जो विटामिन ई ऑयल है आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, नहीं तो आप या फिर आप इसे मेडिकल शॉप से परचेस कर सकते हो। ऑयल लगाने के बाद एक काम और कीजिएगा, आप सुबह का धूप लीजिएगा। इस ऑयल से मालिश आपको सुबह करनी है और कम से कम आधे घंटे तक आप सुबह के धूप में बैठें। इससे ऑयल आपके बॉडी में अच्छे से ऑब्जर्व होगा। इससे आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा और नसें खुलने लग जाएंगी और नसों के ब्लॉकेज से आराम मिलने लगेगा। इसके अलावा ऐसा डाइट लें जिसमें जीवन है, यानी कि प्लांट बेस्ड डाइट। इसके लिए अपनी डाइट में फल, सब्जियां, नट्स, अनाज, स्प्राउट्स को शामिल करना होगा। अगर आप नट्स का सेवन कर रहे हैं, ड्राई फ्रूट्स का सेवन कर रहे हैं तो उसे भिगो कर कीजिएगा। वैसे भी आपको मैं चार ऐसी खाने वाली चीज़ों के बारे में बताने वाला हूं जिसे आपको रेगुलर बेसिस पे प्रयोग करना है, रोजाना खाना है। खाना बनाने के एक पहर यानी कि तीन घंटों के अंदर आपको खा लेना है। आपको बासी भोजन नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा बोतल बंद खाना, डिब्बा बंद खाना और पैकेज्ड फूड खाना बंद कर दें। इसके अलावा अगर आपके पैरों में varicose veins की प्रॉब्लम है तो ऐसे में कंप्रेशन सॉक्स भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। कंप्रेशन सॉक्स पहनने से हमारी सभी नसों पर बराबर मात्रा में दबाव पड़ता है, जिससे कि धीरे धीरे नसों में आई कमजोरी कम होने लगती है। लेकिन कंप्रेशन सॉक्स को पहनते समय एक्सरसाइज करना बहुत ही जरूरी है। सिर्फ बैठे बैठे इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। जब भी आप वॉकिंग के लिए निकलें तो इस सॉक्स को पहन कर निकलें, इससे आपको फायदा मिलेगा। चलिए आइए जानते हैं उन चार चीजों के बारे में जिनका इस्तेमाल आपको रोजाना दो महीने तक करना है और इससे दोस्तों आपकी नसों की ब्लॉकेज, जो varicose veins की प्रॉब्लम है, ये पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो इस बीमारी में सबसे ज्यादा फायदेमंद होती है काली किशमिश, Flex Seeds यानी अलसी के बीज, चिया के बीज और अलसी। ये चारों ही चीजें आपको किसी भी ड्राई फ्रूट्स के शॉप पर या फिर किसी भी किराने की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी। Varicose veins की बीमारी में इन चीजों का रोजाना अलग-अलग समय पर प्रयोग करना है। ये बीमारी आपकी तेजी से ठीक होने लगेगी। जब भी आप काली किशमिश बाजार में लेने जाओगे तो आप बीजों वाली लेकर आना, क्योंकि इस बीमारी में सबसे ज्यादा फायदा इसके बीजों को खाने से ही होता है। इसलिए बिना बीजों वाली काली किशमिश नहीं खरीदना है। तो इसके प्रयोग करने के लिए रोजाना रात को 10 से 15 किशमिश और 4 अंजीर को पानी में भिगोकर रख दें। आप एक गिलास पानी में भिगो दें और सुबह खाली पेट इन दोनों को अच्छे से चबा चबा कर खा लें और जो पानी बचा हुआ है इस पानी को भी घूंट घूंट करके पी लें। इसके अंदर दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा ज्यादा होती है, जो कि नसों में मौजूद ब्लॉकेज को दूर करती है। इससे बॉडी में आयरन की कमी भी पूरी होगी, इससे नसों को मजबूती मिलती है। इसके साथ ही आप चिया सीड्स बाजार से मंगवा लीजिए। चिया सीड्स देखिए इस तरह का दिखता है। कई लोग इसे सब्जा समझ लेते हैं। ये सब्जा का बीज नहीं है। वैसे चिया के बीज और सब्जा बीज दोनों ही एक ही प्रजाति के होते हैं, तुलसी की प्रजाति के होते हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग हैं। चिया का बीज आपको किसी भी मॉल में या फिर बड़े स्टोर में मिलेगा, या फिर आप इसे ऑनलाइन मंगवा लीजिए। और रोजाना आपको दो चम्मच चिया के बीजों का प्रयोग करना है। वो कैसे करना है मैं बताता हूँ। दो चम्मच चिया के बीजों को एक बड़े गिलास पानी में भिगोकर लगभग 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिएगा। आप देखेंगे कि 15 से 20 मिनट के बाद ये फूल जाएंगे, जेल की तरह हो जाएंगे। और इसे आपको दोपहर के लंच के 50 मिनट पहले लेना है, यानी कि सुबह नाश्ता करने के एक घंटे के बाद ले सकते हो, या फिर जब भी आप दोपहर को खाना खाते हो तो उसके 45 से 50 मिनट पहले इसका सेवन करना है। आप इसका शरबत बनाकर पी सकते हो। शरबत बनाने के लिए आप चीनी की जगह मिश्री का प्रयोग करना। चिया के सीड्स में प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है और इसे खाने से शरीर में आई किसी भी तरह की कमजोरी दूर होगी और साथ ही नसों में सूजन कम करने और उन्हें मजबूत बनाने के लिए भी ये बहुत फायदेमंद होती है। अब आपको करना है अलसी का सेवन। अलसी का सेवन करने का सबसे अच्छा तरीका है इसके लड्डू बनाकर खाना। अभी ठंड का मौसम आ रहा है तो अलसी की लड्डू बना लीजिए, पिन्नी बना लीजिए इस तरह का, और इसका सेवन कीजिए। अलसी का लड्डू कैसे बनाते हैं आपको इंटरनेट पर, आपको यूट्यूब में बहुत सारे से वीडियो मिल जाएंगे, आप वहां पर देखिए और इसे घर पर ही बनाकर खाइए। अगर आप लड्डू नहीं बना सकते हो तो आप अलसी के बीजों को भूनकर भी इसे प्रयोग में ला सकते हो। अलसी के बीजों को तवे पर ड्राई रोस्ट कर लीजिए, ड्राई भून लीजिए और इसे किसी डब्बे में डालकर रख लीजिए। और रोजाना अलसी के भुने बीजों को दो से तीन चम्मच की मात्रा में दिन के समय कभी भी खा सकते हो। दो से तीन चम्मच तक अलसी खाने से आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। दोस्तों, आप अलसी का बीज खाते हो तो इससे आपको Varicose veins की प्रॉब्लम दूर करने में बहुत मदद मिलेगी। अलसी और चिया सीड्स में काफ़ी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो शरीर के नसों को मजबूती प्रदान करते हैं। इन सारी चीज़ों के इस्तेमाल से बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगता है, बंद नसें खुल जाती है और Varicose veins की प्रॉब्लम में आराम मिलता है। वैसे आपके शरीर में हाई कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है तो भी आप चिया के बीजों को और अलसी के बीजों को प्रयोग कर सकते हो, इससे कोलेस्ट्रॉल भी आपका कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा दोस्तों एक और औषधि है जिसे आप प्रयोग में ला सकते हो। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो नसों में प्रॉब्लम होती है ये शरीर में वात बिगड़ जाने की वजह से होती है और वात को संतुलित करना हमें बहुत ही जरूरी है। तो वात को संतुलित करने के लिए आप मेथी के बीज, सौंठ, इनका प्रयोग जरूर किया करें। आप मेथी के बीजों को पानी में भिगोकर इसका सेवन कर सकते हो या फिर सौंठ को और मेथी को दोनों को मिलाकर दूध के साथ ले सकते हो। दोनों के पाउडर को मिलाकर दूध के साथ भी आप ले सकते हैं। तो आपको क्या करना है इसके लिए, मेथी के बीजों को ड्राई रोस्ट कर लीजिए और 50 ग्राम की मात्रा में ले लीजिए और सौंठ 50 ग्राम ले लीजिए। सौंठ अदरक का सूखा हुआ भाग रहता है। दोनों को मिलाकर पीसकर पाउडर बना लीजिए और रोज रात को सोने से आधे घंटे पहले एक गिलास दूध में इस पाउडर का आधा चम्मच मिलाइए और मिक्स करके इसे पी लीजिए। इससे नसों में दर्द की प्रॉब्लम है वो भी दूर होगी और शरीर में जो वात बढ़ा हुआ है वो भी संतुलित होगा और नसों में जो सूजन की समस्या है, स्वेलिंग की प्रॉब्लम है, वो भी दूर हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप घर पर ही Varicose veins का इलाज कर सकते हो। जिन जिन चीज़ों को आपको बताया गया इसे जरूर फॉलो कीजिए, आपको यकीनन फायदा मिलेगा। बहुत से लोगों को इस रेमेडी से फायदा मिला है, आपको भी मिलेगा। वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट्स कर बताना और इस वीडियो को जरूर अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे शेयर कीजिएगा और जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाइए।
आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank You.